हालो नमस्कार दोस्तों स्वागत था आपका अमरी यूटूब चैनल इड्यूट्री में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम रॉलेट एक्ट सत्यागरह के बारे में पढ़ेंगे जो कि गांधी जी तो चलाए गए सत्यागरह में से प्रमुख है तो आए रॉलेट एक्ट सत सुरू करते हैं आज के इस वीडियो को निस्सों सत्रह में जो भारत में बेटी सरकार थी उसने जस्टिस सिड्नी रॉलेट की अधिक्स्ता में एक कमीटी का गठनी किया था जिसका उद्देश क्रांती काड़ियों के काड़ियों की जाच करके उनको रोकने के लिए कानून प्रस्तावित करना था यह कमीटी जायजा लेने के उपरांत कानून में कई प्रकार के पड़िवर्तन किये जाने का सुझाव रखा इन सुझाओं में रखते वे भारतिये सरकार जो बेटी सरकार थी ने राष्ट्रिये काउंसिल के समुख दो विधियक छे फरवड़ी 1919 के दिन प्रस्तूत किये बेटी सरकार का यह दावा था कि शडियंतर काड़ी अपराधों को रोकने के लिए यह विधियक केवल और अस्थाई अधार पर लाया जा रहा है पर इसमें जो भारतिये क्रांतिकाडी थे उन्हें इस पर आपती था चाहे वो गरम दल से हो चाहे वो नडम दल से हो सबको इस कमिटी तरह जो प्रस्तावित कारून था उस पर संदेह था क्योंकि यहाँ एक तरह से दमन काड़ी कारून था इस प्रकार से दमन काड़ी था इसे आगे समझते हैं इस प्धेक में ऐसा था कि किसी भी व्यक्ति को बिना वरंड के उसे गिरफतार किया सकता था तथा इसकी जो काड़वाई थी वह खूले में नेयाले में नहीं होती बलकि गुप्त रूप से होनी थी और इसमें सबसे बड़ी खामिय थी कि बिना मुकदमा चलाए ही किसी भी व्यक्ति को दो साल तक कैद में रखा जा सकता था या किसी भी दक्ति पर सिर्फशक की आधार पे ही उसकी तलासी ली जा सकती थी इन सब आधार पे जो क्रांती काड़ी थे उन्होंने इस विध्य का पुर्जोर विरोध किया जिसमें गांधीची प्रमुक्त है इसमें भारतिय राष्ट वादी किया धार ना थी कि यह बिल गैर सरकारी और सरकारी जनमत को संतुष्ट करने के लिए लाए गये थे जिसने कि मंटेग्यू सुधार प्रस्तावों का विरोध किया था सारे देश में इन बिलों की आलोचना की गई गांधीची ने भी इसके विरोध अभियान छेट दिया 24 फड़वडी 1919 के दिन मुंबई में इन बिलों का विरोध करने के लिए गांधीची ने एक सत्याग्रह सभा का आयोजन किया इस सभा के सदस ने यह सफत लिया की अत्यन थी सब भी तरीके से जिनका की निर्न एक कमीटी तरह लिया जायेगा इन बिल का विरोध करेगा 6 अप्रेल 1919 को एक देश ब्याप्ती आंदोलन की योजना बनाई गई हर्ताल की सफलता विभिन छेत्रों, सहरों और ग्रामीन अंचलों में अलग-अलग थी दिल्ली में, जैसे दिल्ली में 30 मार्च का दिन ही हर्ताल की गई और इस दिन पुलीस की गोली से 10 व्यक्ती मारे गए तो अभी तक हमने मोटा मोटी यह समझा कि जो भारती बिटी सरकार थी 1917 में जैस्टिस सिड्नी रॉलट की अधिक्ता में एक कमीटी का अगठन किया वह क्रांती काडियों को किसी भी प्रकार से रोकना चाहती थी इसके लिए उन्होंने दमनकारी कानून प्रस्तावित किया जिसे 6 फरवरी 1919 को भारते बिटी सरकार ने राश्ट्रिय कांसुल के समक्ष प्रस्तुत किया इस कानून में इस कानून का जो विरोत किया गया उसका मुख्य वज़ा हिया था कि इसमें किसी ही व्यक्ति की तलासी ली जा सकती थी सिर्फ सक्क्याधार पे किसी व्यक्ति के खिलाफ बिना वारेंटी उसे गिरफ्तार किया जा सकता था बिना मुकदमा चला ही किसी व्यक्ति को दो साल तक कैद में रखा जा सकता था और इसे खुले नयालों में इसकी कारवाई ना होकर गुफ्त तरीके से इसकी कारवाई होती जिसमें जो आरोपी होता उसे किसी प्रकार की सहायता नहीं मिल पाती इसलिए सभी करांतिकारियों ने इसका विरोध किया, इसकी आलोजना की, जिसमें गांधी जी प्रमुख है, इसके लिए गांधी जी ने यह सत्यागरह अरम्ध किया आठ तारिक को गांधी जी मुंबई से दिल ली और पंजाब के लिए रवाना हुए सरकार ने यह माना कि उनका पंजाब आगमन खतरनाक हो सकता है गांधी जी लोग के जनवानस में इस तरह से भूल मिल गये थे और उनकी प्रसिद्धी इतनी थी कि उनकी एक आवाज पे लोगों की भीर खिच चलिया दी थी इसे सरकार को संदेह था कि अगर वो पंजाब आते है तो लोगों का भीर उग्र हो जाएगा या फिर उनके साथ समर्थन में अंग्रेजी सासन का पुर्जोड विरोध होगा जिसे सम्हालना साथ मुश्किल हो इसके लिए उन्होंने दिल्ली के निकट ही गांधी जी को गा गिरफ्तारी की खवर फैल गई इससे बंबई में इस्थिती तनावपूर्ण हो गया अहमदाबाद में वीर गाम अस्थान है वहां काफी हिंसा हुई अहमदाबाद में सरकार को मार्शला लगाना पड़ा सबसे अधिक हिंसा जो है वह पंजाब में विशेशतोर से अमरित अमरित सर में जिस समय गांधी जी की गिरफ्तारी की खवर पहुंची तो उसी समय महां के दो अस्थानिये नेता थे डाक्टर कीचलू और डाक्टर सत्यपाल उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया इसके बाद जनता हिंसा पर उतारू हो गई और कुछ काड़ियालों में आग लगा दी गई जिसमें कई जगह को मिला करके कड़ीब पांच अंग्रेजों की हत्या कर दी गई महिला जो विदेशी अंग्रेज महिला थी उनसे भी अवधर विवहार किया गया सहर पर से नागरिक प्रशासन का नियंतरन लगभग समप्थ हो गया यह इंसा इतनी उग्र हो गई थी कि जो नगर प्रशासन है वो भी भल हो गया 13 अप्रेल के दिन जर्नरल डायर ने जालिया वाला बाग में निहत्थे लोगों की सांतिपूर्ण सभापर गोलिया चलाई जब अम्रित सर्में जो वहां के जो अस्थानी नेता थे डाक्टर की चलू और डाक्टर सत्यपाल उनको भी गिरफतार कर लिया गया और इधर गांधी जी को पहले गिरफतार कर लिया था इसके विरोध में वहां की जो जन्ता थी वह हिंसा पर उतारू हो गई इसकर में पांच अंग्रेजों की हत्या कर दी गई कई सरकाड़ी काड़ियालों में आग लगा दिया गया इन सभी इस्थिति में जो हम सभी जानते हैं कि जालिया वाला कांड हुआ था इसमें वह जो नाम था उस जन्रल डायर जो जालिया वाला बाग में जो सांती पूर्ण सभा चल रही थी उस पर गूलिया चलवा दी थी जबकि वहां के लोगों को यह नहीं पता था कि इस समय सभा करने का सरकारी तंत्र द्वारा आदेश नहीं है और वह उन्हें इस बात का अभास भी नहीं था कि ऐसा कुछ होगा या इस तरफ सांती पूर्ण ढंग से सभा करने पर गोलिया चला दी जाएंगी इसा वहां के लोग सोच भी नहीं सकते थे पर जनरल डायर ने ऐसा ही किया और वहां पर सांती से सभा कर रहें लोगों के उपर गोलिया चला दी और बात में वह माना जनरल डायर बात में यह मानता है और कहता है कि यह सब अंजाने में नहीं हुआ वह लोगों को भैफित करना चाहता था इस वैसे वह सोच समझ कर जान बूझ कर इस तरह की करवाई की सरकारी आकरों के अनुसार इस गोली कांड में 389 व्यक्ति मारे गये परन्तु गैर सरकारी आकरे इससे कहीं अधिक थे यह असपस्ठ है कि रोलेट एक्ट के विरूध चलाया गया अंदुलन किसी योजना बद तरीके पर अधारित नहीं था सत्यागर्ण जो है सो केवल एक्ट के विरूध परचार हेतु साहित्तिक प्रकासित कर रही थी कुछ अख़वार उसके खिलाब अपनी बाते रख रही थी एक संगठन के रूप में कॉंग्रेस कहीं पर भी नजर नहीं आ रही थी अधिकांस सेत्रों में जनता ने अंग्रेजी सासन के विरूध अपनी समाजिक और आर्थिक सिकायतों के कारण स्यम हिसा लिया क्योंकि इस कानून से काफी लोग प्रभावित हो रहे थे तो अधिकांस लोग इससे प्रभावित हो रहे थे उन्होंने खुद ही इसका विरूध और शिकायत करना आरंप कर दिया इस वैसे यह जो सत्यागरह है इतना विशाल ढंग से फैला था इसमें कोई योजनाबत तरीके से कॉंग्रेस ने इसका विरूध नहीं किया था पर जनता इस कानून से तरस्त होने लगी थी मैक्सिमम लोग इससे अधिक से अधिक लोग इससे प्रभावित होने लगे थे इसलिए उन्हें स्वेम ही इसमें हिस्सा ले लिया था एक बात अस्पश्ठ है कि गांधी ची दोरा किये गए सत्याग्रहों ने विभिन वर्गों और समुदाई के लोगों को एक अस्थान पर लाकर खड़ा कर दिया था परंतु इस अंतुलन का सबसे महतपुर्म प्रभाव यह निकला की गांधी जी एक राष्ट्य नेता की रूप में उभर कर सामने आए अगर तो हमने अभी तक रॉल इट एक्ट के बारें पढ़ा और यह बहुत ही आसान था और साइसे समझने में आपको कटनाई भी नहीं हुई होगी अगर अपको एक बार में ही समझ में राता तो इस वीडियो को गांधी जी राष्टे नेता की रूप में उभर कर सामने आए तो इस वीडियो में इतना ही तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरह के किसी इंपोर्टेंट टॉपिक पर